ये विश्व बंदूत्व के संदेश का दीन है, ये बननेस अभिहुमननेस का दीन है, जो हमें जोडें, साथ लाएं, वही तो योग है, जो दूनियों को खत्म करे, वही तो योग है, कोरोना के इस संकट के दौरान, दुनिया भर के लोगों का माई लाइफ, माई योगा, वीडियो ब्लागिंग, कॉम्पूटिशन में हिस्सा लेना, इस बात को दिखाता है, कि योग के प्रती उत्सा, कितना बढ़ रहा है, कितना व्यापक है, साथियों, इस साल, अंतर राष्ट्रिय योग दिवस की थीम, योगा एट होम, एंड योगा विद फैमिली, ये तैय हुई है, आज हम सब सामोही कारक्रमों से दूर रहकर, गर में ही, अपने परिवार के साथ मिलकर, योग कर रहे हैं। बच्चे हो, बड़े हो, युवा हो, परिवार के बुजुर्ग हो, सभी जब एक साथ योग के माद्यम से जुड़ते हैं, तो पूरे घर में एक उर्जा का संचार होता है। और इसलिए इस बार का योग दिवस, अगर मैं दूसरे सब्दों में कहूं, तो ये भावात्मक योग का भी दिन है, हमारी फैमिली बांडिंग को भी बढ़ाने का दिन है। कोरोना पैंडेमिक के कारण, आज दुनिया योग की जरूरत को पहले से भी अधिक गंभीरता से महसूस कर रही है। अगर हमारी इम्मिनिटी स्टॉंग हो, तो हमें इस बिमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है। इम्मिनिटी को बढ़ाने के लिए योग की अनेक बीद विद्या है। अनेक प्रकार के आशन है। वो आशन ऐसे हैं जो हमारे शरीर की स्ट्रेंद को बढ़ाते हैं, हमारे मेटाबोलिजम उसको शक्तिशाली करते हैं। लेकिन COVID-19 वाइरस खासतोर पर हमारे स्वसंत तंत्र यानि की रेस्पिरेटरी सिस्टिम पर अटेक करता है। हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को स्टौन करने में जिससे सबसे ज्यादा मदद मिलती है वो है प्रानायम। प्रानायम याने एक प्रकार से ब्रिथिंग एक्सरसाइज है। सामान्य तोर पर अनुलोम, बिलोम, प्रानायम ये एक प्रकार से पॉपिलर भी हैं, आप भी जानते हैं, और लोग भी जानते हैं, करके भी दिखाते हैं, ये प्रभावी भी है। लेकिन प्रानायम के अनेक प्रकार है। इसमें अगर आप प्रानायम को जानने वालों से मिलोगे तो बताएंगे। शितली हैं, कपालभाती हैं, ब्रामरी है, भस्त्री का है। बहुत हैं, अन्गिनत हैं, अब तो नहीने जुड़ते भी चले जा रहे हैं। योग की ये सभी विधाएं, ये तक्नीक हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टीम और इम्यून सिस्टीम दोनों को मजबूत करने में बहुत मदद करती हैं। कर्मयोग का एक विश्तार और है। हमारे यहां कहा गया है। युक्त आहार विहारस्य, युक्त चेश्टस्य कर्मसु, युक्त स्वपनाव बोधस्य, योगो भवती दुखा। अर्थात, सही खानपान, सही डंग से खेलकूत, सोने जागने की सही आदतें और अपने काम, अपनी डुटीज को सही डंग से करना ही योग है। इसी कर्मियोग से हमें सभी तकलिफों और समस्याओं का समाधान मिलता है। इतना ही नहीं, हमारे यहां निशकाम कर्म को बिना किसी स्वार्थ के सभी का उपकार करने की भावना को भी कर्मियोग कहा गया है। कर्मियोग की ये भावना भारत के रग रग में रची बसी है। जब भी जरूरत पड़ी भारत के इस निश्वार्थ भाव को पूरी दुनिया ने अनुभोग किया। साथियों, जब हम योग से चलते हैं, कर्मियोग की भावना से चलते हैं, तो व्यक्ति के तौर पर, समाज के तौर पर, देश के तौर पर हमारी शक्ति भी कई गुना बढ़ जाती है। आज हमें इसी भावना से संकल्प लेना है, हम अपने स्वास्त के लिए, अपनों के स्वास्त के लिए, हर संभव प्रयास करेंगे। एक सजग नागरिक के रुप में, हम परिवार और समाज के रुप में, एक जुट होकर आगे बढ़ेंगे। हम प्रयास करेंगे कि योगा एड होम एड योगा विद फैमिली को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। इस तरफ एक दिन के लिए नहीं होना चाहिए। और अगर हम यह करेंगे तो हम जरूर सफल होंगे। हम जरूर विजय होंगे।